भारती जंता पार्टी के राष्टी अध्यक्ष जगत प्रकाश नड़ा भारी बारिश और बार्ड के कारण हिमाचल प्रदेश में आई भीशन तबाही और जानमाल के भारी नुक्सान का जाइजा लेंगे भाष्पा प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर राजीव बिंदल ने बताया कि भारती जंता पार्टी के राष्टी अध्यक्ष जगत प्रकाश नड़ा बीस अगस दोहजार तेइस रविवार को भारी बारिश बार्ड एवं भू संकलन के कारण हिमाचल प्रदेश में हुई भ भारी बारिश के कारण हुए ध्वस्त प्राचीन शिव मंदे स्थल का अवलोकन करने भी जाएंगे और शिम्ला एवं बिलासपुर में स्थानी प्रिशासन के साथ राहत बचाव एवं पुनहवास कारियों पर चर्चा भी करेंगे बिंदल ने बताये कि नड़्डा कल प्रातर नौ बजे पॉन्टा साहिप सिर्मौर पहुचेंगे इसके पश्चा वे सडग मार्क द्वारा प्रातर नौ बज कर पैंटिस मिनट पर गाउं सिर्मौरी ताल एवं कच्ची ध्धांग पहुचेंगे जहां वैसिर मौरी ताल शेत्र में बादल फटने से उत्पन हुई स्थिती का जाइजा लेंगे तथा इस हाथ से में दिवगत पांच सदस्यों के परिवार जनों से मुलकात भी करेंगे भारतिय जनतापाटी के माननिय राष्ट्रिय अध्यक्ष श्री जगत प्रकाश नड़ा जी कल बीस अगस्त को एक दिवशिय हिमाचल प्रदेश के प्रवास पर आ रहे हैं और उनका ये प्रवास पूरी तरह से जो बाड़ ग्रस्त क्षेत्र हैं यानि भारी बरसात के कारण अनेक स्थानों के ऊपर जो भयावैस्थिती पैदा हुई है उसको अवलोकन करते हुए और प्रशाशन से चर्चा करने हेतु ये एक दिन का प्रवास रखा है और तीन चार स्थानों के ऊपर वह अवलोकन हेतु जाएंगे और शेमला में और बिलासपूर में दो स्थानों के ऊपर वह प्रशाशन के साथ सारे विश्यों के ऊपर विस्त्रित चर्चा करें अभी पांच मिनट पहले ये टूर प्रोग्राम जारी हुआ मैं उसी की इंतजार कर रहा था कल प्राता नौ बजे अधर निंड़ा जी पॉंटा सहब पहुंचेंगे और अमारा जो सतौन का हवा है या कहें उसको गौवर्मिट सीनर्स केंड़ स्कूल सतौन वहां पर लैंड करेंगे वहां से कच्ची घाटी में हो रहा जो नुक्सान रहे उसका अवलोकन करेंगे सेर्मौरी ताल में जो बादल फटा है उसका अवलोकन करेंगे और वहां पर प्रभावीत प्यक्तियों से मिलेंगे तत्पष्चात वापिस निकल जाएंगे और प्रातक 11 वजे से पहले वह शिमला पहुंचेंगे शिमला में शिवपाडी में जो मंदिर ध्वा और बहुत ही दुखदाई स्थिती जहां पर है 16 शव वहां ब्रामद हो चुके हैं वहां पर वो जाएंगे और उस स्थल को देखेंगे तत्पष्चात जो हमारा कृष्णा नगर के क्षेतर में भावन गिरे हैं उन भावनों को बाईपास से अवलोकन कर करने के बाद पीटर होफ में आएंगे जहां अधिकारियों के साथ उनकी विस्तरित चर्चा होगी तत्पष्चात वहां से वह बिलासपूर जाएंगे और बिलासपूर में प्रशाशन के साथ विस्तरित चर्चा करने करेंगे